Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। 13 सितंबर 2020 को नीट एग्जाम के दिन क्या dress code होगा, क्या इस बार कोविड 19 के चलते dress code में कोई बदलाव किया गया है, आपको एग्जाम के दिन कौन सी ड्रेस पहनकर जानी है, क्या अलाउ है क्या अलाउ नहीं है, इस विषय पर हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस करें, वीडियो को लाइक व ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। दोस्तों, कोविड 19 के चलते इस बार dress code में कोई चेंजिंग नहीं है। जो स्टूडेंट ड्रॉपर हैं और जिन्होंने 2019 में नीट एग्जाम के दौरान जो ड्रेस पहनी थी वही ड्रेस अभी neet 2020 की एग्जाम में भी पहन सकते हैं। neet 2020 का जो एडमिट कार्ड जारी हुआ है उसमें लिखा है कि dress code के बारे में इंफॉर्मेशन बुलेटिन में लिखा है वही आपको फॉलो करना है। तो इंफॉर्मेशन बुलेटिन के पेज नंबर 30 पर dress code के बारे में लिखा है। इसमें सिर्फ यही लिखा है कि लॉन्ग स्लीव के साथ लाइट क्लोथ नहीं पहनकर जाना है। मतलब साफ है कि अगर आप शर्ट पहनकर जाते हैं तो हाफ स्लीव होनी चाहिए, बिग बटन नहीं होनी चाहिए। इसके अलावा आप कुछ भी पहन सकते हैं। मैं यहाँ पर कहूँगा कि आप टी शर्ट और जीन्स पहने तो बेटर रहेगा। एनटीए ने अपने इंफॉर्मेशन बुलेटिन में किसी भी ड्रेस के लिए मना नहीं किया है, सिर्फ उन्होंने ये कहा है कि लाइट और फुल बाजू कपड़े नहीं पहनने हैं। अगर कोई स्टूडेंट अपने पारंपरिक पोशाक पहनकर आना चाहता है जैसे बुर्का, पगड़ी इत्यादि, तो उनको एग्जाम सेंटर पर लास्ट एंट्री से वन आवर्स पहले पहुंचना होगा, यानी साढ़े बारह बजे तक पहुंचना है ताकि उनकी चेकिंग हो सके। इसके बाद शूज अलाउ नहीं है, स्लीपर और लो हील्स सैंडल आप पहन सकते हैं, वो अलाउ हैं। तो दोस्तों, dress code को लेकर आपको परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। आप light cloth with full sleeve और शूज के अलावा सब कुछ पहन सकते हैं। dress code को लेकर किसी भी स्टूडेंट को एग्जाम में बैठने से मना नहीं किया जा सकता। मैं आपको एक बात यहाँ बता देता हूँ कि एग्जाम के दौरान जो मेटेलिक आइटम हैं वो अलाउ नहीं है। तो जो गर्ल्स कैंडिडेट हैं वो मेटल के आइटम पहनकर ना जाएं। अभी कुछ आइटम हैं जो एग्जाम सेंटर पर आपको बिल्कुल भी लेकर नहीं जाने हैं, वो हैं कोई भी स्टेशनरी आइटम। इसके अलावा pencil box, plastic pouch, calculator, pen, scale, writing pad, pen drive, eraser, calculator, log tables, electronic pens, scanners, इस प्रकार के आइटम आपको एग्जाम के दौरान लेकर नहीं जाने हैं। इसके बाद में जो कम्युनिकेशन डिवाइस हैं जैसे mobile phone, Bluetooth, earphone, microphone, pager, health band, ऐसे भी आइटम आपको नहीं लेकर जाने हैं। इसके अलावा वैलेट, गोगल्स, हैंडबैग्स, बेल्ट, कैप ये आइटम भी नहीं लेकर जाने हैं। इसके अलावा आपको घड़ी पहनकर नहीं जाना है, ब्रेसलेट पहनकर नहीं जाना है, कैमरा नहीं लेकर जाना है। इसके अलावा जो मेटेलिक आइटम है वो लेकर भी नहीं जाने हैं, पहनकर भी नहीं जाने हैं। इसके अलावा जो फूड है वो ओपन डोर पैक्ड में नहीं ले जा सकते। हाँ, इस बार वाटर बॉटल कोविड नाइन्टीन को देखते हुए अलाउ की गई है, लेकिन वो आप ट्रांसपेरेंट वाटर बॉटल ले जा सकते हैं। इसके अलावा जो हाइडिंग कम्युनिकेशन डिवाइस हैं, जैसे इसमें माइक्रोचिप हो गया, कैमरा हो गया, ब्लूटूथ डिवाइस हो गया, इस प्रकार के आइटम भी आप नहीं ले जा सकते हैं। अभी इसमें एक पॉइंट ये लिखा है कि कैंडिडेट के पास जो आइटम होते हैं, जैसे मोबाइल हो, फ़ोन होता है, पैसे होते हैं, तो वो सेंटर पर इनको रखने का कोई अरेंजमेंट नहीं होगा, ये इंफॉर्मेशन बुलेटिन में लिखा हुआ है। तो इस विषय पर मैं आपको बताना चाहूँगा कि स्टूडेंट के साथ अगर उनके पेरेंट्स साथ हैं तो वो अपने पेरेंट्स को ये आइटम दे सकते हैं, मगर कुछ स्टूडेंट ऐसे होते हैं जो अकेले एग्जाम देने जाते हैं, उनके सामने ये प्रॉब्लम आ जाती है कि वो अपना पर्स और मोबाइल कहाँ रखें। मैंने किसी किसी सेंटर पर पहले देखा है कि ये अरेंजमेंट होता है, मगर आप पहले जाकर सेंटर पर पता कर लें। अगर किसी सेंटर पर ये अरेंजमेंट नहीं है तो आप एग्जाम सेंटर के बाहर किसी शॉप वाले से रिक्वेस्ट करके वहाँ पर ये आइटम रख सकते हैं। तो दोस्तों, ये जानकारी थी dress code के बारे में। आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस करें, वीडियो को लाइक व ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं नई जानकारी के साथ नए वीडियो में, तब तक लेते हैं आपसे विदा। जय हिंद।